हईब रेलो फ्रेंट आईए इस प्रॉब्म को सॉल करते हैं क्या किरते हैं तो अब हमसे क्वेशिए पुछता है किरने कि लाजस नपर करिये तो चार consecutive even numbers अगर हम लिखे तो वो क्या हो जाएगा x, x plus 2, x plus 4, और x plus 6 question में में क्या कह रहा है कि इसका जो average है वो क्या है 9 है और हमें पता है कि average क्या होता है वो middle term होता है ठीक है इन चारों के case में middle term क्या होगा वो कहीं वो इनके और इनके बीच का होगा number ठीक है x plus 2 और x plus 4 के बीच का होगा it means कि x plus 2 और x plus 4 का जो average है वही हमारा क्या है 9 है 13 समझे है तो यहां से हम क्या करें कि x की value find out कर लेंगे 2 x plus 6 divided by 2 is equal to 9 आ जाएगा यहां से further solve करेंगे तो यह 2 को अगर यहां ले जाएगा तो कितना हो जाएगा 2 x plus 6 is equal to 18 6 को यहां transfer करेंगे तो minus हो जाएगा 18 में से वो कितना हो जाएगा 12 आ जाएगा 2 x equal to 12 x की value कितनी आ जाएगा 6 आ जाएगा it means कि जो सबसे छोटी value है यह वाली value है उसकी value कितनी है 6 ठीक है और हमसे question में क्या पूछा है कि largest बताओ x plus 6 बताओ तो x plus 6 कितने के बराबर हो जाएगा x की value कितनी है 6 है 6 plus 6 that turn out to be 12 option 1 इस question का सही answer है 11 अली झाल